Hi everyone, welcome to Raj Malhotra IAS group. I am Ankit Kaushal. Hopefully आप अपने घर में सब अच्छे होंगे। तो गाइस अच्छे रहिए, ध्यान रखिए अपना। एंड गाइस आज हम डिस्कस करेंगे logistic Performance Index 2023 और इसको रिलीज़ करा जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। काफ़ी डिटेल में सेशन में हम कवर करेंगे कि क्या कुछ अपडेशन हमें देखने को मिली है, लेकिन अभी के लिए हम हमेशा की तरह टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखिए तीन स्टेटमेंट हमारे पास गिवन है। फर्स्ट स्टेटमेंट क्या कहती है, logistic performance index help developing countries identifying where improvement can be made to boost competitiveness. Hopefully first statement आपको क्लियर होगी होगी। Second statement, logistic performance index 2023 has measured 189 countries, has used shipment tracking data set to measure the speed of trade. And third statement, Singapore and Finland are the most efficient and highest ranked LPI countries as per the logistic performance index 2023. तो देखिए तीनों ही स्टेटमेंट आपको होपफुली क्लियर होगी होंगी। अभी के लिए आप वीडियो को पॉज कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही हो सकती है एंड कौन सी स्टेटमेंट गलत। और हम चलते हैं टॉपिक पर एंड लास्ट में क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। अगर आपका क्वेश्चन गलत हो भी जाता है कोई दिक्कत नहीं, हम लास्ट में जब क्वेश्चन डिस्कस करेंगे तो आपको पता लग जाएगा आपने कहाँ पर गलती करी है, लेकिन क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट जरूर करना है। तो चलिए अब देखिए यहाँ पर जो ये logistic Performance Index है इससे रिलेटेड आपने आर्टिकल देखा होगा मिंट में, और ये आर्टिकल था India jumps six place in World Bank's logistic performance index 2023। Same सा ही एडिटोरियल आपको इंडियन एक्सप्रेस में भी देखने को मिला होगा। अब यहाँ पर अगर हम सिंपल वर्ड्स में बात करें, लॉजिस्टिक होता क्या है, when resources like people, raw material, inventories, equipment etcetera are moved from production point to consumption, distribution और अदर प्रोडक्शन पॉइंट, इसी प्रोसेस को बेसिकली हम क्या बोलते हैं, लॉजिस्टिक। अगर हम इससे भी सिंपल वर्ड्स में बात करें तो बेसिकली एक्वायरिंग, स्टोरिंग और डिलीवरिंग, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, लॉजिस्टिक। अब यहाँ पर आपको होपफुली समझ में आ जा, आ गया होगा लॉजिस्टिक होता क्या है। और इसको लेकर जो परफॉर्मेंस इंडेक्स रिलीज़ करा जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, और देखो वर्ल्ड बैंक हर दो साल के बाद रिलीज़ करता है इस इंडेक्स को 2010 से, लेकिन इस बार का जो ये इंडेक्स है काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2018 के बाद सीधा 2023 में ही आया, और इसके पीछे का क्या रीज़न है, कोविड नाइन्टीन। तो हम काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे और क्या कुछ अपडेशन है ये हमारे एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इंडिया ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया इसमें। India has jumped six place and rank 38 out of 139 countries. और सेवन्थ एडिशन का ये वर्ल्ड बैंक का logistic Performance Index है, और यहाँ पर इसको बेसिकली, अ, रिलीज़ करा है हमारी ministry of commerce and industry, मतलब इंडिया के द्वारा बेसिकली यहाँ पर रिलीज़ करा गया ministry of commerce and industry की इंडिया ने logistic Performance Index में काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है।
और इंडिया की जो परफॉर्मेंस है, अगर हम पिछले एडिशन से देखें तो काफ़ी इंप्रूव हुई है। और ये जो बेसिकली इम्प्रूवमेंट है, हम इसको सिक्स पैरामीटर्स में जज करते हैं और सिक्स में से आउट ऑफ फोर पैरामीटर्स में हमने काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा है। ये जो पैरामीटर्स या फिर इंडिकेटर्स ये होते गए तो यहाँ पर हम समझ लेते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस स्लाइड को अच्छे से समझना, यहीं से बेसिकली आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो देखिए, पहला है custom performance, then infrastructure quality, उसके बाद ease of arranging shipment, logistic service quality and tracking and tracing of shipment, shipment and timelines. अब आपको इतना तो समझ में आ गया होगा जो बेसिकली एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होता है, है ना। और लॉजिस्टिक जैसे कि मैंने आपको बताया था ना कि जो बेसिकली हम यहाँ पर कुछ भी इक्विपमेंट एक या प्रोडक्शन पॉइंट से डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट पर भेज रहे हैं, तो उसको लेकर यहाँ पर अगर हम सिंपल वर्ड्स में बात करें, एक इंडेक्स रखा जाता है। यहाँ पर कस्टम परफॉर्मेंस भी है। अब कस्टम परफॉर्मेंस में क्या कुछ आ सकता है, जैसे कस्टम ड्यूटी है, टैक्स कलेक्शन है, या जो बेसिकली हमारे हाँ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट अगर हम किसी भी चीज़ का कर रहे हैं तो उसमें कस्टम चेक पॉइंट्स होते हैं, वो कितने अच्छे से यहाँ पर एफिशिएंट वे में वर्क कर रहे हैं। तो ये सारा का सारा कस्टम परफॉर्मेंस में हम उसको रखेंगे। उसके बाद है इंफ्रास्ट्रक्चर क्वालिटी। अब देखिए, एक सामान को एक जगह से दूसरी जगह भेजना होता है। अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर पर अपना अच्छा खासा डेवलपमेंट करेंगे तो बेसिकली लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस में इंडिया अच्छा कर पाएगा। और यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा 2021 में एक बेसिकली प्रोजेक्ट भी लॉन्च करा था और ये प्रोजेक्ट हम काफ़ी डिटेल में इस सेशन में ही कवर करेंगे। और बेसिकली जो रोड्स हैं, हाईवे हैं, इनको कंस्ट्रक्ट करा जाता है इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर हम समझे तो। उसके बाद ईज़ ऑफ अरेंजिंग शिपमेंट्स। अब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट आप कर रहे हो तो उस केस में आपको यहाँ पर जो बेसिकली शिपमेंट्स हैं उसको अच्छे से अरेंज करना होगा। And then logistic service quality, और सर्विस क्वालिटी भी डेफिनेटली यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और जैसे अगर आप कोई भी सामान एक जगह से दूसरे जगह भेज रहे हो तो वो डैमेज नहीं होना चाहिए, है ना। तो सर्विस क्वालिटी तो यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी रहेगी। एंड उसके बाद अगर हम बात करें tracking and tracing of shipment, आज का जो युग है वो डिजिटाइजेशन का युग है और इंडिया इसमें काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर रहा है। और आपको पता है, आप कोई भी सामान मंगवाते हो, मान लो कि आप फ्लिपकार्ट से मंगवा रहे हो या अमेज़न से मंगवा रहे हो, तो आपको पता लग जाता है कि दो दिन के बाद आएगा, तीन दिन के बाद आएगा, या कहीं फ़ॉरेन से आप मंगवा रहे हो तो भी आप ट्रेस कर पाते हो बहुत ही ईजिली कि आपका जो बेसिकली शिपमेंट है, कोई भी सामान है, वो अभी तक कहाँ पर पहुँचा है। देन शिपमेंट टाइमलाइंस। अब देखो, इंडिया और सिंगापुर इतना ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर लॉजिस्टिक में परफॉर्म कर रहे हैं। हम इंडिया की बात करते हैं, अगर आप कोई भी फॉरेन कंट्री से सामान मंगवा रहे हो तो इंडिया में दो या तीन दिन में डिलीवर हो जाता है, मैक्सिमम चार दिन लगा लो आप। और यूएसए से अगर हम कंपेयर करें, यूएसए में सात से दस दिन लग जाते हैं।
तो आप देख सकते हैं एक डेवलप्ड नेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एक डेवलपिंग कंट्री कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है, और रैंक ही आपको यहाँ पर सब कुछ बयान कर रहे हैं। Out of one, one thirty nine countries हमारा रैंक कितना है, थर्टी एट। वन एटी नाइन हमने क्वेश्चन में डाला था, तो वो स्टेटमेंट हो जाएगी हमारी गलत। अच्छा, इंडिया यहाँ पर ये जो Logistic Performance Index है इसको बेहतर बनाने के लिए इंडिया के जितने स्टेट्स हैं उसको लेकर भी एक बेसिकली इंडेक्स रखते हैं जिसको हम एल ई ए डी, लीड्स के नाम से जानते हैं। अब लीड्स की जो फुल फॉर्म है उससे आपको क्लियर हो जाएगा, logistic is across different state. अब मान लो कि आप वेस्ट बंगाल से जम्मू एंड कश्मीर में कुछ भी भेज रहे हैं और अगर यहाँ पर रोड अच्छा होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा, तो डेफिनेटली ये जो बेसिकली, अ, सामान है वो बहुत जल्दी पहुँच पाएगा। या इंडिया को आप इस तरह से समझो, इधर अरेबियन सी है, इधर बे ऑफ बंगाल है, अगर हम सारे के सारे पोर्ट्स कनेक्ट कर दें तो यहाँ पर जो, आ, इंडिया में बेसिकली हम कुछ भी सामान भेजना चाहते हैं एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन, तो बहुत ही जल्दी भेज पाएँगे। तो ये जो L E A D LEADS ही कह लो इसको आप, ये काफ़ी अच्छे से इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा बेसिकली इसमें देखा जाता है कि स्टेट किस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं। Logistic is across different state, इसकी फुल फॉर्म आपको यहाँ पर याद रखनी है। उसके बाद ये जो, अ, लीड्स रिपोर्ट है ये किसके द्वारा पब्लिश करी जाती है, ministry of commerce and industry के द्वारा, ये याद रखना। और यहाँ पर अगर हम एक चीज़ समझें जो 2018 के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जा रहा है कि इंडिया ने क्या कुछ इंप्रूवमेंट करी है, तो देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर में हमने काफ़ी अच्छे से इम्प्रूवमेंट करी है इवन 2015 से, और इसी वजह से इंडिया का जो रैंक है 2018 में फिफ्टी सेकेंड था और 2023 में इंडिया का रैंक आ गया फोर्टी सेवन्थ। तो यहाँ पर 5 नंबर की एक तरह से हमने इम्प्रूवमेंट करी है। इंटरनेशनल शिपमेंट में इंडिया ने इम्प्रूव करा है, फोर्टी फोर्थ पे हम 2018 में थे और आज कितने नंबर पे हैं, ट्वेंटी सेकेंड पर। उसके बाद लॉजिस्टिक कंपिटिटिवनेस एंड इक्वालिटी में फोर्टी एट पर थे तो फोर्टी फोर्थ पर हैं आज की डेट में हम। और शिपिंग टाइमलाइन में पहले हम थर्टी फिफ्थ नंबर पे थे और आज की डेट में हम सेवेंटी नंबर पर हैं। Tracking and tracing, no doubt digitization में हम काफ़ी अच्छा, अ, परफॉर्म कर रहे हैं, काफ़ी यहाँ पर आपको डेवलपमेंट देखने को मिल रही है, लेकिन अभी के लिए अगर हम डेवलप्ड नेशन से कंपेयर करें तो इंडिया थोड़ा सा पीछे है। तो यहाँ पर जो रैंक है वो हम इम्प्रूव नहीं कर पाए और थोड़ा सा यहाँ पर ड्रॉप आपको देखने को मिलेगा। और उसके बाद कस्टम में अगर हम बात करें तो पहले हम फोर्टीथ पर थे, आज हम फोर्टी सेवन्थ पर हैं। तो कस्टम में हमें यहाँ पर इम्प्रूवमेंट करनी होगी, लेकिन आउट ऑफ सिक्स फोर इंडिकेटर्स में हमने काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा है। और ये जो इंडिकेटर्स हैं ये आपको पता होने चाहिए, यहाँ पर मैंने आपको समझाए थे, होपफुली आपको क्लियर हो गए होंगे, इनको ध्यान रखना और डेफिनेटली ये आपके एग्जाम में स्टेटमेंट में आ सकता है। Got it. उसके बाद देखिए ये जो वर्ल्ड बैंक का Logistic Performance Index है ये 2010 में फर्स्टली रिलीज़ करा गया था और फिर ये हर दो साल के बाद रिलीज़ करा जाता था। लेकिन 2018 के बाद जो सिचुएशन है आपको पता है थोड़ी सी गड़बड़ा गई थी कोविड नाइन्टीन की वजह से, और डेट्स why ये जो इंडेक्स रिपोर्ट है ये हमें डायरेक्ट 2023 में देखने को मिली है 2018 के बाद। Logistic Performance Index 2023 की जो रिपोर्ट है ये 139 कंट्रीज़ की है और इंडिया ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा है, 38 नंबर पर है। और इसमें आ, क्या क्या पैरामीटर्स हैं वो हम अच्छे से देख ही चुके हैं, तो होपफुली वो आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर आ, जो बेसिकली इंडिया ने इम्प्रूवमेंट कैसे करी है, तो देखिए इंडिया, इंडियन गवर्नमेंट ने एक यहाँ पर आ, मास्टर प्लान लॉन्च करा था और वो मास्टर प्लान क्या था, गति शक्ति नेशनल प्लान। अब ये जो गति शक्ति नेशनल प्लान है इसमें हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने आ, जो बेसिकली मल्टी मोड ट्रांसफॉर्मेशन करी है इंफ्रास्ट्रक्चर में, नो डाउट वो एक रिमार्केबल है और इसी वजह से हम Logistic Performance Index में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर पाए हैं। अब गति शक्ति नेशनल मास्टर प्लान को ही क्रेडिट दिया हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने कि हमारा जो Logistic Performance Index है वो काफ़ी हद तक सुधरा है और इसको लॉन्च करा गया था गति शक्ति नेशनल मास्टर प्लान को 2021 में, ये याद रखना। और ये क्या है, मल्टी मोड ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट। और उसके बाद PM Gati Shakti, basically the energising need for transforming the logistic landscape due to factors like rapid urbanization, changing energy choice, e-commerce, the need of develop resilient supply chain. तो होपफुली आपको ये क्लियर हो गया होगा। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर जो अदर प्रोजेक्ट्स हैं, अब देखिए ministry said national logistic policy. अब नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी क्या है, इसको भी हमारी गवर्नमेंट ने क्रेडिट किया है नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी, जैसे कि मैंने आपको एल ई डी ए समझाया था। तो उसके साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए। अब यहाँ पर इसको अगर हम इजी वर्ड में समझें कि हमें इंडिया में एक जगह से दूसरी जगह पर सामान भेजना है, चाहे रिमोट एरियाज ही हो, चाहे कोई विलेज ही हो, लेकिन हमें ध्यान रखना है कि जो हम भेज रहे हैं, कुछ भी अगर हम यहाँ पर सामान को भेज रहे हैं वो लो कॉस्ट में जाना चाहिए। और साथ साथ हमें यहाँ पर कार्बन फुटप्रिंट का भी ध्यान रखना है। मतलब हम यहाँ पर एक ग्रीनरी का यूज़ करते हुए, मतलब ग्रीन फ्यूल्स का यूज़ करते हुए यहाँ पर जो ट्रांसपोर्टेशन है वो करेंगे। और यही है basically N L P plan, national logistic policy. तो अगर हम सिंपल वर्ड्स में बात करें, improvement in modernisation and digitalisation as the reason behind the developing economic like India perform better than the developed country. तो होपफुली आपको ये क्लियर हो गया होगा। बहुत ही ईजी है समझना, जो एन एल पी है इसको याद रखना और साथ साथ पीएम गति शक्ति। अब देखिए यहाँ पर जो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अदर इनिशिएटिव हैं, सागरमाला एंड भारतमाला। अब यहाँ पर इसके थ्रू भी जो ट्रांसपोर्टेशन को इम्प्रूवमेंट करा जा रहा है, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूवमेंट करा जा रहा है। And logistic data bank project promotes healthy competition among the port as it provide information on performance benchmark and congestion dwell time and speed and transit time analysis, ministry said. अब देखिए 2015 में जो इन्वेस्टमेंट करी गई थी ट्रेड रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर में, नो डाउट वो ज़्यादा थी। And dwell time for the containers between India and Singapore three days. जैसे कि मैंने आपको बोला ना कि इंडिया लाइक इंडिया में जो बेसिकली अभी के लिए काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा जा रहा है कंपेरेटिवली यूएस से। उसके बाद commerce ministry even noted that the initiative like Sagarmala and Bharatmala have played a pivotal role in improving India's logistic efficiency. अब भारतमाला क्या है, सागरमाला क्या है, अगर हम सिंपल वर्ड्स में बात करें तो देखिए पोर्ट से रिलेटेड जो कनेक्टिविटी है, मतलब जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है या फिर पोर्ट एरियाज में रोड्स बनाए जा रहे हैं, तो ये सारा का सारा किसमें चला जाता है, सागरमाला में। भारतमाला क्या है कि हम रोड इस कदर डेवलप कर रहे हैं, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर को इस तरह से डेवलप कर रहे हैं कि ये जो बेसिकली हमारी कनेक्टिविटी है उसको हम इम्प्रूव कर पाएँ with in India. Got it. उसके बाद होपफुली यहाँ पर जितने भी डाउट्स होंगे आपके इस टॉपिक से वो क्लियर हो गए होंगे। अब यहाँ पर अगर हम बात करें, हाँ, जो मेनली क्रेडिट जाता है वो इंडिया का डिजिटाइजेशन को जाता है, या इंडिया में जो बेसिकली अभी के लिए जैसे गति शक्ति प्रोजेक्ट है, सागरमाला है, भारतमाला है, और जो पॉलिसीज़ लाई गई हैं, नो डाउट ये काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर रही हैं। तो चलिए अब क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखिए पहली स्टेटमेंट तो क्लियर हो जाएगी, logistic performance index help developing countries identifying where improvement can be made to boost competitiveness. तो यहाँ पर जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर 189 नहीं आना था, फैक्चुअल बेस थी, तो सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। थर्ड स्टेटमेंट की अगर हम बात करें बिल्कुल सही है, Singapore and Finland are the most efficient and the highest rank LPI countries as per the logistic performance index 2023। ये भी अगेन फैक्चुअल बेस थी, तो यहाँ पर थर्ड स्टेटमेंट आपकी ठीक हो जाएगी। तो option first and third, option D आपका यहाँ पर ठीक हो जाएगा। तो होपफुली आपने भी डी ऑप्शन ही करेक्ट किया होगा। और जैसे कि मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, प्लीज़ आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है स्टार्टिंग में ही, और उसके बाद आपने टॉपिक को अच्छे से समझना है। अगर आप गलती कर रहे हैं क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं, लास्ट में हम क्वेश्चन समझ रहे हैं और कंप्लीट पूरा एनालिसिस कर रहे हैं टॉपिक का, तो आपको पता लग जाएगा आपने कहाँ पर गलती करी है। इसी तरीके से हम अदर टॉपिक्स कवर करेंगे और नेक्स्ट सेशन में बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। अगर डाउट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पोस्ट करेगा। चलिए बाय बाय, टेक केयर।